नमस्कार दोस्तों, मैं भास्कर पांडे स्वागत करता हूं आपका A R infra private limited में। फ्रेंड, बहुत दिनों से एक चीज़ मैं सोच रहा था, प्लान भी कर रहा था कि सोशल मीडिया पे बहुत सारे लोगों का क्वेरीज आता है, क्योंकि पता है हम ए आर ई एक ऐसा ब्रांड है जो सिर्फ flat नहीं बेचता, एक रिलेशनशिप डेवलप करता है कस्टमर के साथ में। तो बहुत सारे लोगों का रिक्वायरमेंट, मतलब बार बार क्वेश्चनिंग आ रहा था Instagram पे, Facebook पे और यूट्यूब पे, बहुत सारी क्वेरीज हैं। तो सारे क्वेरीज को आज मैंने समराइज किया है, सबको एक कंपाइल करके, और मैंने आ, उस सारे क्वेश्चंस बनाए हैं और सारा का आंसर भी आज दूंगा। लेकिन उससे पहले मैं एक चीज़ बता दूं कि दशहरा में जिस तरह का प्यार आप लोगों ने हमें ए आर ई में दिया है, बहुत बहुत उसके लिए शुक्रिया। क्योंकि आज ए आर ई का अगर एक भी flat बिकता है तो वो आप लोगों के then के कारण बिकता है, तो उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया सारे मेरे व्यूअर्स को और सारे मेरे जो ए आर ई के परिवार में जुड़े हुए हैं लोग, उन लोगों के लिए। तो आप लोगों को ए आर ई की तरफ से बहुत बहुत मुबारक। और बहुत सारे लोग ऐसे कस्टमर हमारे हैं जो हमसे जुड़े, जिनका भी जो हमने ऑफर चलाया था उसमें बहुत सारा चीज़ों निकला, किसी का आर ओ निकला, किसी का टी वी निकला, किसी का ए सी निकला, तो सबका गिफ्ट भी हम लोग अभी डिलीवर करेंगे, साथ में डिलीवर वाला वीडियो भी मैं यूट्यूब पे डालूंगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप लोग दीपावली में प्लान कर रहे हो flat लेना, तो एक बार जरूर ए आर ई पे अगर विजिट करो। बहुत सारे अट्रैक्टिव अट्रैक्टिव flat हमारे पास आए हुए हैं, two B H K, three B H K, four B H K. तो उन सब चीज़ों को हटाकर अब आते हैं अपने टॉपिक पे। तो दोस्तों, जो हमारे पास अभी जो आ, लोगों का क्वेश्चनिंग आता है कि बहुत सारे लोग ये क्वेश्चनिंग करते हैं कि भैया flat कैसा ले, और भी बहुत सारी चीज़ आते हैं। तो इसमें तो कुछ क्वेश्चन जो हैं वो तो मैंने पिक आउट करा है, बहुत सारा नहीं कर पाया है। अगर अगले बार अगर आप अपना कमेंट में डालो तो हो सकता है कि आपका भी क्वेश्चन पिक हो जाए। तो सबसे पहले मैंने जो इसमें पिक किया है ये रमेश जी का किया है। रमेश जी हैं, रमेश सिंह जी, इनका क्वेश्चनिंग ये आया हुआ है कि uttam nagar और द्वारका मोड़ पे सबसे बेस्ट Location कौन सा है। अगर मैं uttam nagar में flat लेता हूँ या द्वारका मोड़ में flat लेता हूँ, तो कुछ कुछ बंदे ये सोचते हैं कि द्वारका मोड़ मतलब द्वारका, तो ये गलत सोच रहे हो आप, ये बिल्कुल गलत है। द्वारका मोड़ मतलब द्वारका नहीं है मेरे दोस्तों, वो आप बिल्कुल गलत सोच रहे हो। तो मैं आपको समझा देता हूँ क्या है बेसिकली। देखो क्या है ऐसा ना कि जो uttam nagar का Location है, uttam nagar जो एरिया है वो पहले ना बहुत बड़ी एरिया, आप इस चीज को समझो। Uttam Nagar is a big boundary. अगर uttam nagar मान लो ये ये स्पेस है अगर uttam nagar का, तो uttam nagar के अंदर में टोटल जो आपका मेट्रो स्टेशन आता है वो चार मेट्रो स्टेशन आता है, Uttam Nagar east, Uttam Nagar west, Nawada and Dwarka Mod. ये चार Location uttam nagar के अंदर आता है। Uttam Nagar is a big area, ठीक है, आप इसी को ध्यान में रखना। uttam nagar बिग एरिया, उसके अंदर चार मेट्रो स्टेशन आता है। अब मैं आपको बताता हूं क्या है कि जो द्वारका मोड़ है वो uttam nagar का ही पार्ट है। जैसा मैंने आपको बताया कि uttam nagar ईस्ट, वेस्ट, नवादा और द्वारका मोड़, तो द्वारका मोड़ भी जो है वो uttam nagar का ही पार्ट है। कागजों में देखोगे या पेपर में देखोगे तो uttam nagar ही है। बहुत सारे लोग वीडियो डालते हैं यूट्यूब पे कि आप द्वारका मोड़ में ले लो, द्वारका मोड़ में ले लो, is not a Dwarka Mod. Dwarka Mod Uttam Nagar का पार्ट है। तो आप बिल्कुल इस चीज में मत रहो कि द्वारका मोड़ मतलब द्वारका, द्वारका अलग है और द्वारका मोड़ अलग है। हाँ, द्वारका मोड़ इसलिए बोलते हैं क्योंकि वहां से द्वारका जाने का एरिया स्ट्रेट हो जाता है, वहां से आप द्वारका सीधा निकल जाओगे, ये चीज है। पहला पॉइंट तो ये है। रमेश जी आपका ये पॉइंट क्लियर हुआ। अब मैं आपको बताता हूं कि uttam nagar में लेना Property और द्वारका मोड़ में लेना Property दोनों सेम है। अब uttam nagar में Property का रेट थोड़ा ज़्यादा इसलिए है क्योंकि जो uttam nagar है पहले बसा हुआ था। अब बताता हूँ आपको, जैसे uttam nagar में क्या था कि लोग आपके आज से नहीं बस रहे, आज के चालीस साल पचास साल पहले से यहाँ पे लोग बस रहे हैं। uttam nagar पुराना एरिया है, ठीक है। और जो द्वारका मोड़ है वो जैसे क्या हुआ, जैसे एक्सपेंशन होते लगा होने लगा, जब मेट्रो आ गई तो बंदे द्वारका मोड़ तक एक्सपेंड हो गए, फिर उसमें मोहन गार्डन जुड़ गया, फिर आपका सेवक पार्क ये सारा जुड़ गया, इसमें जुड़ता चला गया और द्वारका मोड़ तक एक्सपेंशन हो गया। तो आप कहीं पे भी ले लोगे तो आपको Property सही है, कोई दिक्कत नहीं है। uttam nagar में आपको द्वारका मोड़ के रिस्पेक्ट में दो तीन लाख रुपए Property एक्स्ट्रा मिलेगी, ये चीज होती है। अब जहां तक बात बताई जाए अगर फैसिलिटीज की, तो फैसिलिटी दोनों जगह बराबर है, ठीक है। बशर्ते आप ये दिमाग में ये चीज रखना कि कभी भी flat लो तो कनेक्टिविटी देख के लेना रमेश जी, ठीक है। अब मैं इसमें क्वेश्चन उठाता हूँ, ये विवेक जी का क्वेश्चन आया हुआ है। सेकंड क्वेश्चन मैंने जो ये लिखा है, विवेक जी मेरे से ये पूछ रहे हैं कि भास्कर जी अगर कोई Property हम लेते हैं तो उसमें क्या देखना चाहिए। तो विवेक जी देखो, ये बहुत ही क्लेवर क्वेश्चन है, ये बहुत ही बड़ा क्वेश्चन है। इसमें पार्टिकुलरली मैं अगर वीडियो बनाऊं तो बहुत बड़ा वीडियो बन सकता है, वो वो इतना बड़ा वीडियो बन जाएगा कि दस मिनट में भी क्लियर नहीं कर पाऊंगा। तो मैं शॉर्ट में आपको समझाता हूँ विवेक जी इसमें क्या है कि जो आपका, अगर आप ये चीज पूछ रहे हो कि कौन सी Property मैं कैसे Property पसंद करूं, तो देखो तीन चीज तो बिल्कुल ही ध्यान में आप रखो। सबसे पहले तो ये कि जो आसपास में कनेक्टिविटी है वो ज्यादा दूर है नहीं है, मतलब कनेक्टिविटी इन सेंस मान लो कि आपका वहां से रोड कितना दूर है, आपके आसपास में स्कूल्स फैसिलिटीज है या नहीं है, ठीक है, आपके आसपास में हॉस्पिटल है या नहीं है। और सबसे भी ये तो बेसिक चीज़ है, कोई भी बता देगा आपको। एक चीज़ मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट बताऊं, जो यहाँ पे किया जा रहा है, लोग यहाँ पे जो कर रहे हैं लोगों के साथ कि क्या करते हैं, दिखाते हैं कि देखो भैया नियर बाई मेट्रो है, ठीक है, ये चीज़ आपको दिखा देंगे कि ये नियर बाई मेट्रो है। लेकिन आप इस चीज़ को ध्यान में रखो कि बिल्कुल नियर बाई मेट्रो पे आप मत जाओ। नियर बाई मेट्रो बहुत सारे Location ऐसे भी हैं जो ठीक नहीं है, और कोई ऐसे भी Location जो मेट्रो से एक किलोमीटर भी डिस्टेंस पे Location बहुत अच्छा है, कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, मेट्रो आपको हर दिन यूज नहीं करना है। आप ये लगा लो कि कोई बंदा है वो हर दिन ऑफिस जाने के लिए यूज भी कर रहा है मेट्रो, तो ये वो मतलब टैकल हो सकता है, लेकिन एरिया बहुत मैटर करता है, तो एरिया जरूर देखो। और एक बार uttam nagar के अंदर flat ले रहे हो तो एक बार कंसल्ट करो, एक बार हमारे टीम से कंसल्ट आप जरूर करो। लो या नो की चीज, लेकिन एक बार आप कंसल्ट कर सकते हो, कंसल्टेशन फ्री है, उसके लिए कोई एक्स्ट्रा चार्जेस हम नहीं लगाएंगे, उसके लिए कोई भी कॉस्ट नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट कंसल्ट देंगे आपको। तो उसके लिए आप बेफिक्र हो, कंसल्ट जरूर करो आप किस एरिया में flat ले रहे हो। और सबसे अच्छी चीज ये है, आ, ये चीज विवेक जी आप बिल्कुल ध्यान में रखो, और पार्टिकुलरली मैं इस पे एक और वीडियो बनाऊंगा आपके लिए, ठीक है। अब जहां तक बात रही, इसमें आया हुआ है आ, रानी जी का क्वेश्चन, रानी उपाध्याय जी का क्वेश्चन ये आया हुआ है कि भास्कर जी हम लोग पेपर कैसे चेक करें, uttam nagar में Property लेने से पहले पेपर कैसे चेक करें। तो रानी जी मैं आपको एक चीज बता दूं, आपका जो क्वेश्चन आया हुआ था ये आया हुआ था हमारा Facebook पे। तो रानी जी मैं आपको एक चीज बता दूं कि जो flat है इसका आप पिक कैसे करोगे, आ, पेपर कैसे सेलेक्ट करोगे, तो देखो पता है क्या होता है, पेपर देखने के लिए आपको सबसे पहले देखना है उसकी रजिस्ट्री, ठीक है। रजिस्ट्री आप ले लो, जैसे आप टोकन वोकन देते हो तो आपको बिल्डर रजिस्ट्री का फोटो फोटो दे देता है या आपको पीडीएफ दे देता है। तो उस पीडीएफ को आपको ले जाना रजिस्ट्रार ऑफिस में, उसमें पूरी चैन होती है। जैसे आप उसमें जो नंबर आता है ऊपर में, मैं आपको दिखाता हूं, एक पेपर का, जैसे मैं एक रजिस्ट्री लेकर बैठा हूं तो मैं आपको दिखाता हूं, एक ये सर्टिफिकेट नंबर होता है ऊपर में, एक सर्टिफिकेट नंबर आ रहा होता है Property पे। तो ये Property का सर्टिफिकेट नंबर जो होता है आप इसको डालोगे तो आपको सारी डिटेल पता लग जाएगा कि इस Property में इस Property का क्या है, चैन वैन, पीछे की सारी डिटेल निकल जाएगी रजिस्ट्रार ऑफिस से, या कोई अगर आपका एडवोकेट है जो जानकार है वो किसी भी ऑफिस रजिस्ट्रार ऑफिस में तो ये डिटेल निकलवा सकता है। पहली चीज़ तो ये है। दूसरी चीज़ ये है कि आप एक चीज़ ये नोटिस करो कि ये जो बिल्डर है इन्होंने अपनी Property अगर आप अंडर कंस्ट्रक्शन में ले रहे हो तो इस चीज़ का आप ध्यान में रखो कि ये बिल्डर अपनी पहली पहले कोई Property पोजीशन अच्छा दिया है नहीं दिया है, काम कराता है नहीं कराता है, ये सब चीज़ें बहुत मायने रखता है। ये सब चीज़ों आपको जरूर देखो, उनकी ये देखो कि रिव्यू कैसी है उनकी, ये चीज़ को आप देख के flat एक बार लो, ठीक है रानी जी, ये चीज़ बहुत मैटर करता है आपके लिए। साथ में अगर जैसे ही आप उनको बयाना देते हो आप एग्रीमेंट जरूर बनवाओ, ठीक है, एग्रीमेंट बनता है नोटरी का, आप ऐसे किसी को बयाना मत दो, किसी के भी आप ऐसे बयाना मत दो अगर जब तक एग्रीमेंट नहीं बनता, एग्रीमेंट बनवा के बयाना दो, ये चीज़ है, इससे आपके पैसे बच सकते हैं। उसके बाद इसमें आ, अब मैं क्वेश्चन उठाता हूँ, इसमें राकेश जी का क्वेश्चन आया हुआ। राकेश जी मेरे से ये पूछ रहे हैं, राकेश जोशी जी, कि भास्कर जी अगर मैं कोई Property लेता हूँ तो थोड़ा सिमिलर क्वेश्चन ही है ये, तो इसको मैं अवॉइड करता हूँ राकेश जोशी जी का, क्योंकि ये और विवेक जी का क्वेश्चन सेम सेम था। तो अब मैं इसमें क्वेश्चन उठाता हूँ आपका, आ, इसमें क्वेश्चन है शशांक पांडे जी का। शशांक पांडे जी मेरे से ये पूछ रहे हैं कि भैया अगर मैं कोई flat लेता हूँ तो फ्रंट का लूँ या बैक का लूँ। तो देखो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, वो डिपेंड करता है Location और लोकेलिटी पे। अगर आप फ्रंट का flat लेते हो, अगर वो तीन चार लाख रुपए एक्स्ट्रा है, दो लाख रुपए एक्स्ट्रा है, तीन लाख रुपए एक्स्ट्रा है, तो वर्थ नहीं बनता। लेकिन अगर मान लो flat लाख रुपए एक्स्ट्रा है तो आप फ्रंट का लो, क्योंकि फ्रंट वाला flat इसलिए अच्छा होता है क्योंकि थोड़ा सा उसमें वेंटिलेशन होता है। अगर बैक साइड में गली आपकी बिल्कुल ही सक्रिय है तो मैं मना करूंगा, लेकिन अगर दस बारह फुट की गली है तो बैक साइड में जा सकते हो, ये बेटर ऑप्शन हो सकता है आपके लिए, क्योंकि बैक साइड में कोई ज़्यादा फर्क पड़ता नहीं है, वेंटिलेशन भी ठीक ठाक होती है। अगर पंद्रह फुट की गली है, बारह फुट की गली है तो आप बैक साइड लेते हो, लेकिन बिल्कुल सकरी गली है, आठ फुट की गली है, पाँच फुट की गली है, तो अवॉइड करना उस चीज़ को, तो आप इस चीज़ को अवॉइड करो। तो दोस्तों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा है, क्वेश्चन दस बार है, और इसी क्वेश्चन को सॉल्व, इसी क्वेश्चन को बताने में वीडियो लगभग दस मिनट की बन गई, तो मैं वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करूंगा। और एक डिटेल अगर आपको चाहिए होगा आप कमेंट करना, एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, और अपने क्वेश्चन इस वाले वीडियो में डालना आप लोग, आपका जो भी क्वेश्चन है मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको सैटरडे के दिन आकर और इस क्वेश्चन को मैं आपका जो भी क्वेश्चन है उसका क्वेरीज आपको आंसरिंग दूं और आपको एक बेटर ऑप्शन प्रोवाइड कराऊं। तो मैं इसी के साथ लेता हूं आपसे विदा, और जल्दी से इस वाले अगर आपको ऐसा ही वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर करना, मैं ऐसी वीडियो अगले हफ्ते फिर आपके लिए लेके आऊंगा। तो इसी के साथ आपसे विदा, नमस्कार, बाय बाय।